नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका थिंक आईएएस में। आज हम देखेंगे चाइना के एक और वेग कमेंट के बारे में जिसमें वो साबित करना चाह रहा है कि एक्चुअली वो वायरस का स्प्रेडर नहीं है। यहाँ पे आप देखेंगे चाइना के एक जो हेल्थ ऑफिशियल है उन्होंने कहा है कि फॉरेनर्स से दूर रहो ताकि तुम monkeypox से बच पाओ, एक्चुअली वो टच से ज़्यादा बढ़ता है। तो यहाँ पे ह्यूमन टू ह्यूमन टच जो है उसके चाइनीज़ हेल्थ ऑफिशियल बात कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने जब कोरोना वायरस फैलाया था तो उन्हें इस तरह की बातें नहीं सूझी थी। और चाइना में इनफैक्ट पहला केस पाया जा चुका है और पहले और कितने केसेस पाए गए होंगे इसकी कोई भी रियल रिकॉर्ड नहीं है। तो ये monkeypox जो है वो है क्या, ये आप जानते हैं। monkeypox एक वायरल जूनोसिस है। अब जब ये चाइना में news आया तो हमें थोड़ा जान लेना चाहिए और I think आप सबको थोड़ा बहुत लमसम आइडिया तो होगा ही। मैं यहाँ पे आपको डब्ल्यू एच ओ के गाइडलाइंस के हिसाब से जो आइडियाज़ दिए गए हैं और हमारे एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से जो इंपॉर्टेंट होंगे बस वही कराने वाला हूँ, और वो भी शॉर्ट में। सो monkeypox एक वायरल जूनोसिस है जो कि ट्रांसमिट होता है ह्यूमन फ्रॉम एनिमल्स, ठीक है। एनिमल्स टू ह्यूमन्स आते हैं और ह्यूमन्स टू एनिमल में भी जा सकते हैं। और इसको जो सिम्टम्स होते हैं वो स्मॉल पॉक्स के जैसे होते हैं। आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि स्मॉल पॉक्स इंडिया से कब हटा दिया गया था और क्या सच में हटा दिया गया है, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। ये इसके जो सिम्टम्स हैं वो स्मॉल पॉक्स की तरह हैं और क्लिनिकली ये जो है लेस सर्व है स्मॉल पॉक्स से, तो ये ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करेंगे जैसा कि स्मॉल पॉक्स करता था। और इरेडिकेशन ऑफ स्मॉल पॉक्स यहाँ पे 1980 में हो चुका था और स्पेशली इंडिया में। उसके बाद जो स्मॉल पॉक्स वैक्सीनेशन है वो monkeypox के वैक्सीनेशन में भी यूज होता है, लेकिन अब उसे कुछ कंट्रीज अल्टरनेटिव करके कर रहे हैं because already 90 countries सफ़र कर रहे हैं monkeypox से अभी, और जिसमें यूएसए, यूके जैसी कंट्री भी सफ़र कर रही है। और ये अभी जो प्रेजेंट में सबसे ज़्यादा आई है वो है यूके में केसेस बहुत ज़्यादा देखने के लिए। इवन यूएसए में देखा गया कि मोर देन 10,000 केसेस पाए गए हैं। और ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ऑर्थोपॉक्स वायरस के फैमिली से है, ये पब्लिक हेल्थ में जो इम्पैक्ट करता है। ये वैक्सीन जैसा कि मैंने आपको बताया स्मॉल पॉक्स के इरेडिकेशन में जो यूज हुआ था वही यूज कर सकते हैं यहाँ पे आप monkeypox में, लेकिन उसके साथ कुछ मॉडरेशन किए जा रहे हैं monkeypox को रोकने के लिए। और monkeypox का जो वायरस है वो orthopoxviral genus in family of Poxviridae है, ठीक है। आप याद ये रखिएगा पॉक्सीवायराइड, ये हमारे प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद आप ये देख सकते हैं इस तरह के रैशेस आते हैं जो कि थोड़े फूल से जाते हैं, इसमें monkeypox में दिखता है। अब monkeypox यूजुअली जो है सेल्फ लिमिटेड है, ओके, तो ये 2 से 4 वीक तक आपके बॉडी में रहता है और अगर ये ज़्यादा हो चुका है तभी डेथ की संभावना होती है, अदरवाइज ये आपको उस सिचुएशन तक नहीं ले जाएगी। और इसे उतना सर्व माना भी नहीं जा रहा है। आपने अगर स्टोरी सुना होगा स्मॉल पॉक्स का, जो स्मॉल पॉक्स किस तरह की से फैला था और किस तरह से इसने लोगों की जान ली थी, पर ये इस तरह का नहीं है। और इस टाइम में फैटेलिटी रेशियो जो है अराउंड 3 टू 6% है 100% में, ये याद रखिएगा 3 टू 6% है। जब इंसान वीक होता है तभी ये ज़्यादा असर कर पाता है। monkeypox transmit ह्यूमन और क्लोज कांटेक्ट में, अगर आपका कोई ह्यूमन क्लोज कांटेक्ट में है, इन्फेक्टेड पर्सन और एनिमल कुछ भी, तो अगर आप क्लोज कांटेक्ट में गए तभी ये आपके ऊपर फैलता है। और one person to another close contact में with lesions, body fluids, respiratory droplet droplets और कंटेमिनेटेड मटेरियल, लाइक अगर आपको खून बह रहा है तो आप में ये फैल सकता है। रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स, आपके बॉडी से कुछ ड्रॉप गिर रहा हो, जैसे कुछ लोग थूक वगैरह फेंक दें, या फिर आपके बॉडी के पसीने से, और या फिर आपके बॉडी से जो अगर आ, कुछ ऐसा पदार्थ निकल रहा हो जो जिसके दूसरे के बॉडी में टच कर सकता हो। monkeypox एक वायरल जेनेटिक डिजीज है, ओके, वो प्राइमरी जो है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के एरियाज में पाया गया था, ओके, ये याद रखिएगा। सबसे पहले जो है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एरियाज में पाया गया था and central and west Africa में, और वहाँ से ये दूसरे कंट्रीज में फैला। अभी जो यूके और यूएसए में आप केसेस भी देख रहे हैं, वहाँ से ये जाके दूसरी जगह में फैला है। और ये एंटीवायरल एजेंट डेवलप जो इसके लिए किया गया है स्मॉल पॉक्स के लिए, वही लाइसेंस ट्रीटमेंट यूज हो रहा है monkeypox के लिए। याद रखिएगा, स्मॉल पॉक्स monkeypox से काफ़ी रिलेटेड है, लेकिन स्मॉल पॉक्स जैसा खतरनाक नहीं है ये। सो monkeypox टिपिकली जो प्रेजेंट होता है वो आपको क्या क्या दिखाएगा। अगर आपको monkeypox है तो आपको फीवर होगा, आपको रैशेस आ जाएंगे जैसा कि मैंने आपको फोटो दिखाया था, स्वॉलन लम्ब होगा, और उसके साथ बहुत सारे मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस आपको हो सकते हैं। लेकिन इसमें रैशेस और फीवर जो है वो कंपलसरी होते हैं, ये याद रखिएगा। So thank you guys, thank you for watching it. अगर आपको पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और चाइना के बारे में भी कुछ लिखिएगा।